जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब परिवार में। भगवान श्री गणपति के विशेष प्रकार के तंत्रोक्त विधान युक्त एक गृहस्थ साधक को किस प्रकार से सेवा पूजा करनी चाहिए, एक दिवसीय पूजन का विधान बता रहे हैं, जिसे आप प्रत्येक कृष्ण पक्ष अथवा शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को कर सकते हैं। आपके जीवन में विशेष प्रकार के बहुत सारी दुर्घटनाएं हो रही हो, विशेष करके एक्सीडेंट्स हो रहे हो, कोई काम ही नहीं बन रहा हो, आप कितना भी प्रयास करें, आप बहुत सारे अलग अलग प्रकार की साधना कर रहे हैं, फिर भी आपको कोई परिणाम नहीं मिल रहा है, तो आपको जरूर ही यह एक दिन का विधान आपको अपने घर में करना ही चाहिए, स्वयं से करना चाहिए। इस विधान को किस प्रकार से करना है, इस विधान को जान लीजिए। सर्वप्रथम जो है मैं आप सभी से निवेदन करूंगा कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तंत्रोक्त संबंधित विभिन्न विषयों की जानकारी इस चैनल पे आते रहते हैं जो कि गृहस्थों के लिए होते हैं, इसलिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। सर्वप्रथम आपको यह कार्य करना है कि किसी अच्छे जगह में आप यह देखिए कि या तो बरगद के वृक्ष के जड़ के पास की मिट्टी अथवा बेल वृक्ष के जड़ के पास की मिट्टी अथवा नीम वृक्ष के जड़ के पास की मिट्टी, और यह तीनों वृक्ष जो हो अच्छे जगह में हो, यहाँ जहाँ जहाँ पर कचरा इत्यादि लोग ना फेंकते हो, उस जगह की मिट्टी चाहिए होगी। अब आपकी कामना क्या है यह पहले देख लीजिए। अगर आपको धन संबंधित समस्या है तो आपको बिल्व वृक्ष के जड़ के मूल के पास की मिट्टी को लेकर के आना है और वह आपको कम से कम प्रतिपदा तिथि के दिन ला लीजिए, यानी दो तीन दिन पहले ला लीजिए। आप मुहूर्त इत्यादि देख सकते हैं, नहीं भी देखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर निर्जन क्षेत्र से मिट्टी ला रहे हैं तो पीला सरसों लेकर के जाना है। पीला सरसों पे पहले ही जो भी कवच मंत्र आपको आता हो, नहीं तो हनुमान चालीसा जो है कम से कम पांच बार पढ़ के, यानी उस सरसों को अभिमंत्रित करके लेके जाइए। और जिस वृक्ष के पास से आपको मिट्टी लानी है उस वृक्ष के पास जो है सरसों को छींट दीजिए। इस प्रकार से वह क्षेत्र जो है वह पूरी तरीके से अगर वहाँ पे कोई वायवीय शक्तियां इत्यादि होंगी तो उससे मुक्त हो जाएगा। फिर आप जो है वहाँ से मिट्टी लेकर के आइए। तो धन संबंधी समस्या है, उसके लिए कुछ साधना करना चाहते हैं, जो अनुष्ठान एक दिवसीय रहेगा तो आप बिल्व वृक्ष के जड़ से लाएंगे। अगर शत्रु संबंधी समस्या है, आपको कोई झूठा मुकदमा फंसा दिया गया है, कोई शत्रु आपको कार्यस्थल पे अथवा आपके व्यापार इत्यादि में परेशान कर रहा है, जीवन में भी अगर कोई शत्रु बहुत अधिक परेशान कर रहा है, तो आपको नीम वृक्ष के जड़ से मिट्टी लेकर के आनी है। और आप सभी मनोकामनाओं की पूर्ति हेतु, पितृदोष है, जन्म कुंडली में दोष है, नौकरी नहीं लग रही है या नौकरी संबंधित कोई समस्या है, तो उसके लिए अगर साधना करने जा रहे हैं तो बरगद के जड़ से, बट वृक्ष के मूल से आपको मिट्टी को लेकर के आना है। मिट्टी कितना लेकर के आएंगे, कम से कम प्रयास कीजिए कि आधा किलो तक मिट्टी लेकर के आ जाए। मिट्टी को घर में लाने के बाद से उसे अच्छे अच्छे से एक कपड़े में, एक बड़ा कपड़ा, लाल रंग का कपड़ा लीजिए, उसमें उसको रख के उसको धो लीजिए, यानी कि मिट्टी जो है साफ कर लीजिए अच्छे से और उसको फिर उसी कपड़े में बांध करके सूखने के लिए रख दीजिए।
जब मिट्टी एक दो दिन में सूख जाएगा तब उसको कूट करके उसका बारीक चूर्ण बना लीजिए, शुद्ध मिट्टी रहेगा। चूर्ण बनाने के पश्चात अब जो है इससे आपको मृतिका शोधन का पर, पहला जो प्रक्रिया है वो आरंभ होगा। इसके लिए अब आपको सबसे पहले यह कार्य करना है कि चतुर्थी तिथि के दिन सुबह के समय जब आप यह साधना करने जाएंगे तो नहा धो करके तैयार हो जाएंगे। शत्रुनाशक साधना करने जा रहे हैं तो लाल रंग के वस्त्र, मनोकामना पूर्ति के हेतु या फिर धन के संबंधित समस्या उसके हेतु पीले रंग का वस्त्र पहनेंगे, पीला ही आसन होगा। अब आपको इसमें क्या-क्या चीज मिलाना है इसको ध्यान में रखेंगे। सर्वप्रथम जो है सफेद रंग के देसी गाय अगर हो तो उसका कच्चा दूध आपको चाहिए, गंगा जल चाहिए, गुलाब जल चाहिए, चंदन का बारीक पिसा हुआ चूर्ण चाहिए, साथ में आपको अश्वगंधा का जड़ का चूर्ण मिल जाता है जिसमें किसी भी प्रकार का कोई नमक न मिलाया हो, शुद्ध जो हो वो आपको जहाँ भी औषधि इत्यादि मिलता है जड़ी बूटी वहाँ पे मिल जाएगा। ब्राह्मी चाहिए पिसा हुआ, साथ में आपको सर्पगंधा चाहिए पिसा हुआ, रजनीगंध रजनीगंधा जो होता है उसके फूल का बीज वह भी थोड़ा सा उसका भी चूर्ण चाहिए। इसके साथ ही आपको थोड़ा सा मेथी का पाउडर चाहिए। तो यह जो चार पांच चीज जो बताए हैं यह पांच चीज आपको जरूर मिले। साथ में दूब घास का जड़, ये सभी चीजें आपको औषधि जहाँ मिलती है वहाँ के दुकान पे मिल जाएगी। तो ये सभी चीजें ला करके रखनी है। इन सभी जितने भी चीज बताए गए हैं इन सभी का चूर्ण बना करके आपको रखना है। चूर्ण मिल जाए तो अति उत्तम है। उसको उस मिट्टी में मिलाएंगे, दूध को मिलाएंगे और उसको पूरे तरीके से अच्छे से सान लेंगे। उसके पश्चात उसमें घी मिलाना है। घी भी शुद्ध देसी गाय के दूध से निर्मित घी हो और उसमें जो है थोड़ा केसर भी मिलाएंगे। इस प्रकार से यह मृतिका पूरी तरीके से शोधित हो जाएगी। इस शोधित मृतिका को बांध करके यानी कि उससे फिर आप गणपति की मूर्ति को बनाएंगे। गणपति की मूर्ति में सर्वप्रथम जो है भगवान श्री गणेश का अलग से आप किस क्रम में बनाना होता है इसको इसको भी ध्यान दीजिएगा। अगर आपको मनोकामना पूर्ति हेतु और धन संबंधी समस्या उसके हेतु बना रहे हैं तो सर्वप्रथम आप श्री भगवान गणेश का शीश बनाएंगे, यानी कि मुख का भाग आप पूरा बना के रख लीजिए, फिर धड़ का भाग बनाइए और फिर नीचे का भाग, और फिर सभी को जोड़ करके अच्छे से उनका लेपन कर दीजिए। अगर शत्रुनाशक संबंधी साधना करने जा रहे हैं तो उनका चरण पहले बनेगा, पहले नीचे का भाग चरण इत्यादि से बनते हुए नीचे से ऊपर की ओर जाएंगे। तो इस प्रकार से भगवान श्री गणपति के विग्रह का निर्माण होगा। जब विग्रह का निर्माण हो जाए तब उनको थोड़ा देर सूखने के लिए छोड़ दीजिए। फिर उसके ऊपर में सिंदूर, नारंगी सिंदूर जो होता है, नारंगी सिंदूर और शुद्ध घी को मिला करके उनके पूरे शरीर पे अच्छे से लेपन करेंगे। काजल से उनका सुंदर सा आंख इत्यादि बना दीजिए कि देखने में सुंदर लगे। जब वह मूर्ति पूर्ण हो जाए इस प्रकार से जब लेपित हो जाएंगे, और अगर आप पुरुष हैं और जनेऊ धारण करते हैं तो उनको भी जनेऊ पहनाएंगे, अथवा अगर आप स्त्री हैं तो जनेऊ उनके समक्ष रख देंगे। इतना कार्य आपको कर लेना चाहिए। उसके बाद अब आपको यह काम करना है कि भगवान श्री गणेश के सामने धूप दीप इत्यादि जला करके दीपक सरसों के तेल का हो, अगर शत्रुनाश करने के लिए साधना कर रहे हैं तो धन प्राप्ति और मनोकामना पूर्ति की प्राप्ति हेतु घी का दीपक जलाना है। और संभव हो तो आरंभिक पूजन इत्यादि करने के बाद मूर्ति निर्माण करें तो बहुत बढ़िया है। अब जो है भगवान श्री गणेश के समक्ष बैठ करके सर्वप्रथम आपको जो है भोग इत्यादि लगा देंगे और पाठ करना शुरू करेंगे। पाठ करने से पहले संकल्प लेंगे। संकल्प स्पष्ट रूप से बोलेंगे कि आज चतुर्थी तिथि के दिन मैं धन दान की प्राप्ति हेतु, कर्ज से मुक्ति हेतु भगवान श्री गणेश के आज का यह पूजन पूरे तरीके से पूजन पाठ अर्चन इत्यादि करने का संकल्प लेता हूँ, लेती हूँ। शत्रुनाश के लिए करने जा रहे हैं तो शत्रुनाशक संकल्प लेना है कि शत्रुनाश के हेतु शत्रु जो मुझे परेशान कर रहा है उससे मुझे मुक्ति मिले, भगवान श्री गणेश हमारी रक्षा करें, इसके हेतु मैं आपके समक्ष यह संकल्प ले लूँ। कोर्ट कचहरी मुकदमा गलत आपको केस में फंसाया गया है उसके लिए भी जो नीम वृक्ष वाला जो है वहाँ का जड़ से जो मिट्टी लाना है वो वाला साधना विधान होगा, पूरा शत्रुनाशक ही होगा वह भी। उसमें उस संकल्प को स्पष्ट करेंगे और उस प्रकार से फिर उसको भी मूर्ति को बना लेंगे। संकल्प लेकर के आप इसमें आरंभ करेंगे। सबसे पहले जो है अगर आप संभव हो तो हिंदी में ही सही, संस्कृत में नहीं कर पाएंगे तो हिंदी में ही सही, गणपति अथर्वशीर्षम का एक बार पाठ करना चाहिए कम से कम। अगर गणपति अथर्वशीर्षम का पाठ संस्कृत में करने आता है तो बहुत बढ़िया, नहीं तो एक बार गणपति अथर्वशीर्षम का पाठ हिंदी में कर लीजिए। फिर संकट नाशन गणेश स्तोत्रम का पाठ कम से कम आठ बार कर लीजिए। यह करने के बाद अब आपको भगवान श्री गणेश के सहस्त्र नामावली से, यानी एक हज़ार आठ नामों से अलग अलग नाम आपको किताब मिल जाएगा मार्केट में। ध्यान रहे सहस्त्र नाम नहीं लेना है, सहस्त्र नामावली लेना है जिसमें नाम अलग अलग लिखा रहे। एक साथ जो लिखा होता है सहस्त्र नाम स्रोत रहता है तो उसमें आपको एक साथ पाठ करना होगा, लेकिन अलग अलग नाम जैसे गणपति नमः, गजाननाय नमः, इस तरीके से जो रहता है सहस्त्र नामावली कहते हैं। तो एक हज़ार आठ नामों की जो नामावली होती है उसे आपको ला के रखना है और प्रत्येक नाम से जो है आपको एक एक दूब जो है वह चढ़ाना है भगवान श्री गणेश के ऊपर में। दूब घास आपको अच्छा खासा लगेगा, वह लाकर धो करके उसमें सुगंधित जल इत्यादि मिला करके रखिए, अगरू चंदन पानी डाल के, और उसी दूब से हर एक नाम से भगवान श्री गणेश के ऊपर में अर्चन करेंगे। एक हज़ार आठ नामों से उनका अर्चन होगा। अर्चन करने के बाद से अगर आपको आता हो या संभव हो तो कम से कम एक सौ आठ आहुति यानी हवन आपको करना है। पुरुष हैं तो घी से, स्त्री हैं तो हवन सामग्री से। इस प्रकार से हवन इत्यादि करने के पश्चात तर्पण और मार्जन करेंगे। विधि चैनल पे दिया हुआ है तर्पण मार्जन कैसे करते हैं, आप देख के एकदम आसान है, कर सकते हैं। एक बालक को आठ वर्ष से कम आयु के एक बालक को या मैक्सिमम आठ वर्ष का हो, एक बालक को आप भोजन उस दिन करवा दीजिए या उनको मिठाई खिला दीजिए। किसी भी वर्ण का बालक हो, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, उससे कोई लेना देना नहीं है। शत्रुनाश है तो शूद्र उपयुक्त होता है। ज्ञान प्राप्ति कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आपको सफलता चाहिए तो ब्राह्मण, धन प्राप्ति के लिए वैश्य, और शत्रु के ऊपर विजय प्राप्त करना है तो उसके लिए शूद्र अथवा क्षत्रिय पुत्र। लेकिन फिर भी वर्ण देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। बच्चों का कोई मन से वो साफ होते हैं, इसलिए उनके लिए किसी प्रकार की और कुछ देखने की आवश्यकता नहीं है, आप आराम से उनका भोजन करवा दें। फिर भी जो विधान है, जिस जो बल बोला गया है, बताया गया है, वो मैंने आपके समक्ष रख दी। तो इस प्रकार से इसको पूर्ण करेंगे। उस दिन पूरा दिन उपवास में रहेंगे, अर्थात आप फलाहार कर सकते हैं यथाशक्ति, या फिर अगर आप नहीं बिना खाए रह सकते हैं तो सेंधा नमक, जो पहाड़ी नमक होता है, उससे युक्त ही खाना आप खाएंगे। इस प्रकार से यह साधना आपकी एक दिन की पूर्ण होगी। जब तक कामना नहीं पूर्ण होता है, प्रयास करें कि हर चतुर्थी को आप लगातार कर सकते हैं। एक बात और यहाँ पे है, शत्रु संबंधी समस्या है तो कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को करेंगे तो अति उत्तम है। धन संबंधी समस्या है तो शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को। आप चाहें तो अपने अनुसार किसी में भी कर सकते हैं, फिर भी जो उपयुक्त था वह बता दिए। अगर आप लगातार करना चाहते हैं कि हमको समस्या बड़ी है, कंटिन्यू इस प्रोसेस को करना है, तो आपको दोनों चतुर्थी को चाहें तो भी कर सकते हैं, कृष्ण पक्ष में भी शुक्ल पक्ष में भी करते रहिए। साल भर आप करके देखिए, साल भर में आप कम से कम चौबीस करेंगे, आपकी सारी समस्याओं का हल निकल जाएगा। अब जो है जब यह पूर्ण हो जाएगा तो भगवान श्री गणेश के विग्रह को अगले दिन जो है आधा दिन बीतने के पश्चात, यानी डेढ़ दिन आपके घर में भगवान श्री गणेश रहेंगे। अगले दिन अगर बृहस्पतिवार होगा तो उनका विसर्जन नहीं होगा, ध्यान रखेंगे। रविवार होगा तो उनका विसर्जन नहीं करना है। बुधवार होगा तो भी विसर्जन नहीं किया जाता बहुत सारी जगहों में, ये थोड़ा सा देख लीजिएगा। लेकिन बृहस्पतिवार को रविवार के दिन जो है विसर्जन ना करें। तो डेढ़ दिन बीतने के बाद अगर नहीं हो पा रहा है तो फिर उसके अगले दिन करना होगा और रोक देना है। अब उसके बाद जो है भगवान श्री गणेश के विग्रह को विधि विधान पूर्वक विदाई देना है, उनसे प्रार्थना इत्यादि करके उनको ले जा करके नदी, तालाब, सरोवर इत्यादि में या समुद्र में उनका विसर्जन होगा। एक बात का विशेष रूप से ध्यान रखें कि जब भगवान श्री गणेश का मूर्ति बनता है तो लोगों की एक समस्या होती है कि सूखने के बाद मूर्ति फटने लगता है। उसके पीछे का सबसे बड़ा कारण होता है नमी की कमी। तो पानी उसमें कम डालना है, दूध और दूध थोड़ा डालेंगे लेकिन उसमें घी की मात्रा अधिक डालेंगे। घी से क्या है कि नमी बनी रहती है और मूर्ति सूखता है तो वह प्लेन होता है, चिकना होगा और, और वो फटेगा नहीं। दूसरा, जब आप सिंदूर लेपन करेंगे घी में मिला करके तो कंजूसी नहीं करेंगे, सुंदर से लेपन करेंगे अच्छा से, ताकि मूर्ति जैसे ही जब सूखना शुरू हो तो पूरा ऊपर से सिंदूर और घी जो है उसको भर देगा, तो मूर्ति फटेगी नहीं। मूर्ति फटती है तो मन में आशंका आने लगता है कि अरे मेरा पूजन स्वीकार हुआ कि नहीं, कहीं कष्ट बढ़ेगा, बढ़ तो नहीं जाएगा, इस प्रकार से। तो इस प्रकार से इन पांच प्रकार की औषधियों को मृत्तिका में यानी मिट्टी में मिला करके शोधित करके गंगा जल, केसर, गुलाब जल, चंदन का पाउडर इत्यादि मिला के या चंदन का लकड़ी घस के उसको भी आप मिलाएंगे तो बहुत उत्तम है। इस प्रकार से बने हुए गणपति का हम अगर पूजन करते हैं, जहाँ का मृत्तिका को बताए हैं, जिस वृक्ष के जड़ की मृत्तिका को लाके जैसे जैसे बताएं उस प्रकार से करते हैं, तो एक नहीं पहले बार सही हो सकता है आपको मार्ग मिल जाए, लेकिन कम से कम आपको कम से कम आपको साल भर करते हैं तो अति उत्तम है, नहीं तो पाँच या तीन तो जरूर करना चाहिए। तो यह करके देखिए, आप गणेश पूजा से आरंभ कर सकते हैं अथवा किसी भी महीने के चतुर्थी तिथि से चतुर्थी तिथि को इस साधना को आप आरंभ कर सकते हैं। आशा करते हैं कि इससे आप सभी को लाभ प्राप्त होगा। जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।